इसी बीच एक बड़ी अपडेट आपको देदें आज फैसला आना है और उससे पहले वहाँ पर ये आपको बड़ी अपडेट देदें उससे पहले वहाँ पर सुरक्षा के पुक्ता इंतिजाम है उससे पहले AIMIM चीफ असदुद्दीन ओवैसी का बयान भी सामने आया है इसमें उन्होंने ज्यान वापी का नाम लिए बिना बहुत कुछ कह डाला है उन्होंने का है मस्जिद पर कोई बातचीत नहीं होगी तुम अपने घर का सौदा कर लो मस्जिद अल्लाह का घर है तुम एक मस्जिद खोचुके हो अब कोई मस्जिद नहीं खोएंगे ये बयान है असदुद्दीन ओवैसी का दिखाते हैं आपको ने मस्जिद पर बातचीत होंगी क्यों मस्जिद तुमारी बात की जाजा से तुमको शरीयत नहीं मालूम तुमको कुछ नहीं मालूम अर बीजे पिएसे लोगों को तयार कर रहे है जिनको ना शरीयत से कोई वास्ता जिनको ना खुरान और सुन्द से कोई वास्ता ना समझ उनको कुछ नहीं होता मस्जड पर पात्षीट करनी चाहिए। हरे अपना घर का सौदा तुम कर लो मगर आल्ला का घर है। इसमें कोई पात्षीट नहीं होसकती है। एक मस्जड खो दिया बाओर कोई मस्जड नहीं कुई नहीं चलता होता। आप एमान बेचना चाहने हो बेचो तूं, अमगया अल्दा का घल है ये, तुमको कोई हथ नहीं जिया कि कोई किसी मस्जिद के बारे बात कर से कि. हमारी जिम्मेदारी है, हम मुसलमानों की जिम्मेदारी है को मस्जिद को आभाद रखें। कौन कह रहा है किस से कह रहा है कि महजिदों आबाद वच्छों हमसे कह रहा है कि तुम रसूल अल्दा सुल अल्दा की उम्मत हो तुम अल्ला पर यखीन करने के लाह तुम्हारा रहा है तुम आखरत पर यखीन करने वाले हो और कुम किसी से नहीं जड़ते से वाल्दा के ABP News आपको रखे आगे